हाई दोस्तों मैं हूँ प्रियंका और आज में अप्टी मसालेदार ममें इस किचन में बिनाएंगे लच्छा का पराठा और आप सभी का श्वागत है हमारी चैनल पर अगया आप देख लीजा वार चैनल पराठा के बहुत ही क्रंची बना UXा वहा यौ ऑछ रख और अच्छा अलगा नहीं है नहीं है और इसको बनाने के लिए आप मारे साथ मारे वीडियो में चलोचलते हैं देखते हैं कैसी कैसी में इसको बनाते हैं held प्राठ बनाने के लिए सबसे पहले हमको लेना होगा अठा हम नॉर्मली के आठे से ही पनाएंगे कोई कोई श को मेंदे से भी बनाता है लेकिन के आठे से बनाएंगे तो कि यूमो काटा हमारे घर में हमेशा भी लेवल होता है और नुक्सान भी नहीं करता है उसे से बनाएंगे मैं दो तीन कप गयों काटा ले लिया है और मैं फिर पाने से इसको फूथ हूंगी और मैं इसमें एक चीज भूल गई हूं डालना अभी मैं इसको डालती हूं इसमें ओ है अजवाइन और नमग आप पहले एक डाल दें मेरी तरह भूले नहीं अजवाइन भी डाल दिया है कमच और नमग डाल दूंगे मैं अपने टेस्ट के अशार तो आप इसमें ऑईल अगरा बिल्कुल डालने की ज़रूवत नहीं है बस अजवाइन नमग से ही काम चलेगा इसका आगे हम थोड़ा सा ओल इसमें लगाएंगे और इसको हम ऐसे ही सब्सक्राइब करने के लिए अभी इसको मैंने ढख के रखती है दस-फांच मिनट के लिए तोड़ा रेस्ट कर लें तब तक हम और तयारिया कर दो तो रेस्ट हो भी हो जाया इसको नेल लेगा के तोड़ा इसकी आठे को फिर से मुझत हेंगे तब तक दोस्तों आप मारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें शेयर भी अरे लाइक भी कर दें सब्सक्राइब आप प्लीज जरूर करें हाटा हमारे तयार हो चुका है विसको में चल रहे हैं बनाने की तरफ हैंने एक प्रोटी सी लोई ले लिए है जैसे आप रोटी बनाते आप उसी तरह से इसको ले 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 अब इसको में बेल लेंगे अच्छी तरीके से इसको काफी लंबा पेलना होगा मैंने इसमें तोड़ा स्टा लगा दिया था फिर रश्य जिए लेंगे अब मैंने इसको तरह से बेल लिया ऑफिसमें हम लगाएंगे ऐल कि अच्छे तरह से लगाना होगा कम नहीं लगाएंगे तो कि इसी से क्रंचिक बनाएगा चलके अच्छे से ऑप्लाई कर दिया है थोड़ा साथ इसमें सुख हाटा डालेंगे अब इसको हम ऐसे एक गूसरे कुपर रैप करते हुगे चले जाएंगे कि आप हाथों से इसको से फ्रेस करते हुए आगे पढ़िए पोल्डे करिए फिर आगे बढ़िए कोई भी डिक्कत नहीं आती इसको बहुत आराम से बन जाता है आटा को थोड़ा सा आप टाइट ही लगाए बहुत नरम आटा रहेगा तो थोड़ी डिक्कत आती बनाने में और टाइट आटा रहता है तो क्रंची पन भी जादा ही आता है इसको हम ब्रेव को खीशते हुए अच्छे से रोल करेंगे ताकि फिर से हमारी एक लोई बन जाए इसको हमां भी फिर से बेलेंगे अच्छे तरह से इसको हम प्रेस कर देंगे ताकि वह बाहर कोना बाहर ना निकले मैंने तीन-चार बना लिए है अब इसको हम बेलते हैं कैसे उसे तरह से हम बेल लेंगे बहुत ही इजी है लेकिन बेलते समय अब की बार हमको सकता कagarए अंथी और दो एक जफाना नहीं है बस हलके हलके हां से इसको बेलना है मै नोने गयर का लतनाए अब लास्ट मेराटा अव्मस बिस्तभी मिर्जी तो भी डाल गही हूँ अच्छा पराछे मृचिया स्वाद बहुता है और अपने हिसाब से ढाले थोड़ा बहुत , मैंने हलका से डाला है , अब मैं गया सॉन करूंगे , और इस पे मैंने पैन रख दिया ह॥ हलका समेर जया है , तब इसमें हम , प्राथा अच्छी नहीं बनेगा ताकि इसमें लच्छे लच्छे अलग अलग हो जाए बना लिया है। इसी तरह से सारे प्रा démocrat anything को बणा लिए उटा लिए कि हुदा गरम है कि शुआ यख्या नहीं कुलें हलका सचंडा होगा लच्छे सारे खुल जाएंगे कि मैंने इसारे बना लिया है इसका देकि किया है कि में डिकभी कर दिया है देखें सारे लच्छी इसकी अलग हो जाते हैं बहुत ही क्रंची बनता है बहुत ही अच्छा लगता है खाने में स्वादिस्ट भी होता है आप भी बनाईए enjoy करिए खाईए और हमें भी comment कर ये बताइए कि हमारा प्राठा कैसा बना था आप हरी चतनी के साथ सबजी के साथ क किसी सब्सक्राइब कर सकते हैं और दोस्तों मारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें